हेलो फ्रेंड्स, आज हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे। तो हम देखेंगे कि आपकी कितने की तैयारी है नीट की, है ना। तो हम कुछ क्वेश्चंस लगाएंगे Biomolecules चैप्टर के। तो आपने Biomolecules चैप्टर मेरे को उम्मीद है पढ़ा होगा NCERT से। तो हम इसी चैप्टर के अब कुछ क्वेश्चंस लगाएंगे, देखते हैं कि आपकी कितनी प्रैक्टिस है और इससे आपकी प्रैक्टिस और अच्छी हो जाएगी और आपका नीट का जो सिलेक्शन है और ज़्यादा कंफर्म होगा। ठीक है, तो हम नीट के क्वेश्चंस लगाते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, आइडेंटिफाई the incorrect pair. तो आपको इसमें देखना है इनकरेक्ट पेयर आपको बताना है। तो ध्यान रखेंगे इनकरेक्ट जो करेक्ट नहीं है। तो पहला ऑप्शन क्या है, pigment anthocyanin, alkaloid morphine, toxin vinblastine, drug curcumin. तो यहाँ देखोगे पिगमेंट जो है एंथोसाइनिन क्या है, एक पिगमेंट है, इसका मतलब ये स्टेटमेंट सही है। सेकंड बोल रहा है एल्कलॉइड मॉर्फिन, सही है, मॉर्फिन एक एल्कलॉइड है। टॉक्सिन विनब्लास्टिन, तो यहाँ पे गलत हो जाएगा क्योंकि विनब्लास्टिन क्या है, एक ड्रग है। ठीक है, तो ये इसके साथ आएगा। कुरकुमिन ये भी एक ड्रग है, ये भी सही है। इसका मतलब ये जो पेयर है ये करेक्टली मैच नहीं है, तो इसका मतलब इसका आंसर क्या होगा, सी आंसर हो जाएगा। तो इनकरेक्ट पेयर कौन सा है, टॉक्सिन विनब्लास्टिन। ये आप NCERT के अंदर एक टेबल दी हुई है, उस टेबल पे देख के भी आप इसको कर सकते हो। वो टेबल आप अच्छे से करेंगे, वहां से क्वेश्चन बनते हैं। Right, okay. Next question is which of the following is nucleoside. देखो सबसे पहले आपको समझना होगा ये न्यूक्लियोसाइड होता क्या है। न्यूक्लियोसाइड क्या होता है, जिसमें शुगर प्लस नाइट्रोजन बेस ये दो जुड़े होते हैं, और न्यूक्लियोटाइड के अंदर जब न्यूक्लियोसाइड के साथ क्या हो जाता है, एक फॉस्फेट ग्रुप और जुड़ जाता है, है ना। तो यहाँ पे देखेंगे कौन सा इनमें से न्यूक्लियोसाइड है, यूरिडाइन, थाइमिन, ग्वानिन या एडेनाइलिक एसिड। क्या थाइमिन ये न्यूक्लियोसाइड है या नहीं है? ग्वानिन, ग्वानिन न्यूक्लियोसाइड है या नहीं है? एडेनाइलिक एसिड ये न्यूक्लियोसाइड है या नहीं है? तो आपको यही चेक करना है इनके अंदर से कौन सा न्यूक्लियोसाइड है और कौन सा नहीं है। थाइमिन, थाइमिन का एक नाइट्रोजन बेस है, ग्वानिन भी एक नाइट्रोजन बेस है, तो इसका आंसर करेक्ट क्या है, यूरिडाइन। यूरिडाइन क्या होता है, यूरिडाइन एक न्यूक्लियोसाइड है। ठीक है, क्योंकि जो आप देखोगे नॉर्मल जो नाइट्रोजन बेस होता है उसको क्या बोलते हैं, यूरेसिल। ठीक है, आंसर क्या होगा, uridine. Next question, enzyme catalysing hydrolysis of ester are called, क्या बोलते हैं उसको, लाइएसिस, हाइड्रोलिसिस, ट्रांसफरेजिस, डिहाइड्रोजिनेसिस। इन चारों में से कौन सा होगा वो आपको बताना है। तो यहाँ पे आप देखो क्वेश्चन में बोल रहा है हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस बोल रहा है, इसका मतलब यहाँ पे हाइड्रोलिसिस दिख रहा है आपको, तो यहाँ से ही आपको डायरेक्टली पता चल जाता है आंसर क्या होगा, सी, बी आंसर होगा, बी। ठीक है, हाइड्रोलिसिस। क्लियर। नेक्स्ट बोल रहा है which of the following contain vitamin, कौन कौन सा विटामिन, नियासिन। नियासिन जिसके अंदर होता है, क्या होता है, किसमें होता है, N A D P, A T P, G D P, F A D, इनमें से क्या होता है? तो नियासिन किसमें प्रेजेंट होता है? ए के अंदर। Nicotinamide adenine dinucleotide phosphate N A D P, इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है? नियासिन प्रेजेंट होता है। ये भी NCERT का ही क्वेश्चन है, डायरेक्टली आप चेक कर सकते हैं NCERT बुक के अंदर। अब देखो ये अच्छा क्वेश्चन है। If a double stranded D N A contain forty percent adenine then how much percentage of pyrimidines are present in it. तो आपको बताना है पिरिमिडिन्स, पिरिमिडिन्स और प्यूरिन्स के बीच में क्या डिफरेंस होता है। प्यूरिन्स जिसके अंदर एडेनिन ग्वानिन आते हैं डबल रिंग वाले, और पिरिमिडिन कौन से होते हैं जिसके अंदर सिंगल रिंग वाले आते हैं, यूरेसिल, साइटोसिन, थाइमिन, ये सब आएंगे ना। तो यहाँ पे आपको एडेनिन का परसेंटेज दे रखा है कितना, फोर्टी परसेंट। अब आपको पता है जितने एडेनिन होते हैं उतने ही थाइमिन होंगे, इसका मतलब थाइमिन भी कितने होंगे, फोर्टी परसेंट, है ना। पीछे बच गया ट्वेंटी परसेंट, तो इसका मतलब क्या है, टेन परसेंट ग्वानिन होगा और टेन परसेंट ही साइटोसिन होगा। तो हमें बताना क्या है, पिरिमिडिन। तो थाइमिन और दूसरा साइटोसिन का अमाउंट कितना हो गया, फोर्टी प्लस टेन मतलब फिफ्टी परसेंट। तो इसमें से आंसर क्या हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट इसका आंसर हो जाएगा। देखो कितनी आसानी से हमने निकाल लिया है, आप भी निकाल सकते हैं, ठीक है। चार गफ का रूल लगाना है इसके अंदर, एडेनिन जितना है उतना ही थाइमिन होगा, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग हमारे पास परसेंटेज आ गया दोनों का, उधर से हम फिर ग्वानिन और साइटोसिन का निकाल लेंगे। और फिर हमें क्या करना है, पिरिमिडिन्स पूछा है तो हम क्या करेंगे, साइटोसिन और थाइमिन का वैल्यू को ऐड कर देना, तो आपके पास परसेंटेज आ गया पिरिमिडिन्स का, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following proteins enables glucose transport into cell? Glucose transport कौन इनेबल कर रहा है सेल के अंदर? कोलेजन, ट्रिप्सिन, इंसुलिन या G L U T four, glut four. तो इसके अंदर आप देखोगे आपके NCERT के अंदर एक टेबल बनी हुई है, उस टेबल के अंदर आपको आंसर मिलेगा। तो ये क्या है, glut four, G L U T four, ठीक है। ये टेबल के अंदर से है, टेबल के अंदर से क्वेश्चंस बनते हैं। Which statement is correct? इनमें से आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Essential proteins are required but not synthesized in humans. Essential proteins are not required but synthesized in human body. Non essential proteins are not synthesized in human body but are required. Essential and non essential proteins both are required and synthesized by human body. तो आपको देखना है कि essential proteins वो होते हैं जो हमारी बॉडी में रिक्वायर्ड होते हैं पर हमारी बॉडी सिंथेसाइज नहीं करती। तो इसका मतलब आंसर क्या होगा, ए आंसर हो जाएगा, जिसके अंदर क्या बोल रहा है, एसेंशियल प्रोटीन्स are required, हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट रहती है पर सिंथेसाइज हमारी बॉडी के अंदर नहीं होते। नॉन एसेंशियल प्रोटीन्स भी हमारी बॉडी के अंदर रिक्वायर्ड रहते हैं पर और वो हमारी बॉडी के अंदर सिंथेसाइज भी हो जाते हैं। तो नॉन एसेंशियल प्रोटीन हमारी बॉडी में सिंथेसाइज भी होते हैं और रिक्वायर्ड भी रहते हैं, पर एसेंशियल प्रोटीन्स हमारी बॉडी सिंथेसाइज नहीं करती, उसको बाहर से रिक्वायर्ड रहते हैं, इसलिए उसको एसेंशियल बोला गया। Clear. Next question, which of the following is not the function of protein. ये प्रोटीन का फंक्शन नहीं है। Fight infections, catalyse biological reactions, receptors, stores genetic information. तो आप देखोगे हाँ प्रोटीन्स इन्फेक्शन से फाइट करते हैं, हाँ करते हैं। कैटलाइज बायोलॉजिकल रिएक्शन, हाँ उसको कैटलाइज भी करते हैं, एंजाइम्स के तौर पे वर्क करते हैं प्रोटीन्स, एज ए रिसेप्टर भी वर्क करते हैं, पर जेनेटिक इंफॉर्मेशन तो वो स्टोर नहीं करते, कोई जेनेटिक इंफॉर्मेशन स्टोर नहीं होती प्रोटीन में। तो हमें यही पूछे is not the function of protein, तो जेनेटिक इंफॉर्मेशन स्टोर नहीं होती, इसका मतलब आंसर क्या हो जाएगा, डी। तो जेनेटिक इंफॉर्मेशन किसमें स्टोर होती है, न्यूक्लिक एसिड के अंदर, जैसे डी एन ए आर एन ए उनमें होती है, है ना, right. Inulin is a polymer of, inulin किसका पॉलीमर है बताओ, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, ग्लाइकोजन या ग्लूकोज फ्रक्टोज दोनों का है। क्लियर क्लियर डायरेक्टली आपको पता लग रहा है ये किसका है, फ्रक्टोज, ठीक है। इनुलिन किसका पॉलीमर है, फ्रक्टोज। पॉलीमर होता क्या है, जब बहुत सारे मोनोमर यूनिट्स आपस में जुड़ के क्या बनती बनाती है, पॉलीमर बनाती है। बहुत सारी मोनोमर यूनिट्स आपस में जुड़ के एक पॉलीमर का फॉर्मेशन करती है। तो यहाँ पे फ्रक्टोज के जो मोनोमर यूनिट्स है वो आपस में जुड़े होते हैं। नेक्स्ट क्या है, which of the following, next question क्या है, which of the following bonds is not found in R N A. R N A के अंदर इनमें से कौन सा बॉन्ड नहीं होता। देखो सबसे पहला बोल रहा फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड कहाँ प्रेजेंट होता है, दो शुगर के बीच में, दो यहाँ पे शुगर होगी, उन दो शुगर्स के बीच में, ये देखो ये बना हुआ phosphodiester bond. Hydrogen bond, hydrogen bond क्या होता है, जो नाइट्रोजन बेसिस के बीच में प्रेजेंट होता है। ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, कोवलेंट बॉन्ड, तो इनमें से कौन सा होगा प्रेजेंट बताओ। आप देखोगे आर एन ए जो होता है वो कैसा होता है, सिंगल स्टैंडर्ड है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये कैसा है, सिंगल स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर है। तो सिंगल स्टैंडर्ड है तो इसका मतलब क्या हो गया, नाइट्रोजन बेस जो है दूसरे नाइट्रोजन बेस के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना रहा, तो नहीं बना रहा इसका मतलब इसका आंसर क्या होगा, हाइड्रोजन बॉन्ड बी। आपसे पूछा क्या है, not form the found in R N A, जो आर एन ए के अंदर फाउंड नहीं होता, हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बनेगा क्योंकि वो सिंगल स्टैंडर्ड होता है। पर डी एन ए के अंदर हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, है ना। डी एन ए के अंदर ये चारों तरह के बॉन्ड आपको मिल जाते हैं, राइट। ओके, मेरे ख्याल से आपने अच्छी प्रैक्टिस की है, आपको अच्छा लगा होगा क्वेश्चंस लगा के, और आपने गलत भी शायद किए हो, अगर नहीं किए हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपने गलत भी किए हैं तो कोई बात नहीं, आपके लिए सीखने के लिए ही है, ठीक है। आप अच्छे से और चैप्टर करेंगे तो आपके क्वेश्चंस और अच्छे से लगेंगे, राइट। ओके, इसका सेकंड पार्ट भी मैं जल्द बनाने वाला हूँ, उसके अंदर भी मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे कौन कौन से हैं, और आप उन्हें भी लगाइए।
और प्रैक्टिस करते रहिए मेरे साथ, ठीक है। इस बार कुछ भी करके हम नीट लगा के ही रहेंगे, नीट में अच्छी रैंक लगा के ही रहेंगे। Okay, thank you all, have a nice day.